अब हम तीसरा कार्टन खोलेंगे जिसमें इम्पैक्टर और अन्निप पुर्जे हैं सबसे पहले उपर का थर्मा कोल हटाएं और साब्धानी से उपर की ट्रे को उठाएं जिसमें छोटे पुर्जे अपनी जगह पे रखे हैं जैसा के आप देख सकते हैं और यूँ इन्हें टेबल पर रखते हैं इसके नीचे एक परत थर्मा कोल की और है इसे भी हटाएं थोड़ी टाइट है ये इसलिए किया है ताके आपकी मशीन सुरक्षित रहे अब आप PM10 इंपैक्टर को निकाल सकते हैं तो ये सब निकलेगा आपके तीसरे कार्टन में से झाइ़ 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 प्रयक्टर पिरो झाइ़ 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 कर दो जेए कर